हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। तो मैं बना रही हूँ sooji ke uttpm और उसी की रेसिपी आज आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। इसमें ना ही बहुत ज़्यादा चिकनाई की ज़रूरत पड़ती है और ये बहुत ही हेल्दी और लाइट होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को दिखा देती हूँ कि मैंने इसमें क्या क्या यूज किया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारा सामान निकाल लिया है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी दही ली है, एक कटोरी सूजी है, एक प्याज, एक शिमला मिर्च, एक टमाटर, ये थोड़ी सी बीन्स और एक हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैं अपने हिसाब से सब्जियाँ डालूंगी। तो यहाँ पर मैं डाल दूँगी सबसे पहले डेढ़ कटोरी सूजी। इस कटोरी से डेढ़ कटोरी मैं सूजी डाल दूँगी और उसके बाद मैंने एक कटोरी डाल देनी है इसमें दही। अब इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसे ये चेक कर लेंगे कि इसमें कितने पानी की ज़रूरत है और जितने पानी की इसमें ज़रूरत है उसमें हम उतना पानी ऐड कर देंगे, क्योंकि हमें एक थोड़ा सा ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना ही बहुत ज़्यादा पतला इस तरीके का घोल तैयार करना है। मैं आपको दिखा दूंगी अभी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसमें पानी ऐड कर लिया है। अभी इस तरीके का एक पेस्ट तैयार हो गया है हमारा। ये देखिए, देखिए अब इस पेस्ट को हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे कम से कम एक घंटे के लिए। तो हम तब तक अपनी सब्जियां काट लेते हैं। यहाँ पर मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है टमाटर और बिल्कुल बारीक काट लिया हरी मिर्च। ये मैंने शिमला मिर्च को भी बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। बीन्स भी बिल्कुल बारीक बारीक काट लिए और ये काट लिया बिल्कुल बारीक बारीक मैंने प्याज। तो यहाँ पर मैंने सारी सब्जियों को अच्छे से काट लिया है और ये मैंने धनिया ले लिया है, हरा धनिया, इसे अच्छे से धो लिया है। तो एक बड़ा बाउल लेंगे, सारी सब्जियों को इसमें मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने बीन्स डाल दिए हैं, ये डाल दिए मैंने टमाटर, ये प्याज, ये शिमला मिर्च और ये डाल दिया मैंने हरा धनिया। अब इन सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो सब्जियों को अलग-अलग भी रख सकते हैं और अलग-अलग भी उन्हें थोड़ा-थोड़ा करके अपने उत्पम पर डाल सकते हैं, लेकिन जब तक हम चारों सब्जियों को डालेंगे तब तक हमारा उत्पम एक साइड से पक चुका होगा, तो उसमें सब्जियां अच्छे से चिपकेंगी नहीं। तो अब ये देखिए एक घंटा हो गया है, हमारा पेस्ट अच्छे से तैयार हो गया। तो मैंने इसमें डाल दिया अब सरसों के तेल में राई चटका कर। तो यहाँ पर मैंने राई का तड़का लगा दिया है पेस्ट में और ये डाल दिया मैंने इसमें नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा धनिया पाउडर, और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें फ्लेवर के लिए चाट मसाला। और अब इस सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए उत्पम में ज़्यादा मसाले यूज नहीं किए जाते हैं क्योंकि ये बिल्कुल लाइट और बिल्कुल हेल्दी ब्रेकफास्ट होता है, तो इसमें कोई भी ज़्यादा मसाले यूज नहीं होते हैं। इसमें नमक, हल्का सा धनिया पाउडर और आप चाहें तो अगर आपको हींग पसंद है उत्पम में तो हींग भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर हींग भी नहीं डाली है, मैंने बस थोड़ा सा चाट मसाला डाला है। तो अब मैंने ले लिया ये डोसे वाला तवा और इस पर लगा दिया है मैंने थोड़ा सा देसी घी। अब मैंने पेस्ट एक कटोरी में ले लिया है और कटोरी से ही मैं पेस्ट तवे पर डालूंगी, क्योंकि कटोरी से एक साथ ही हम जब पेस्ट डालेंगे तो अच्छे से हमारा पेस्ट फैल जाएगा। अगर हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे तो हमारा पेस्ट वहीं का वहीं जम जाएगा और हमारा उत्पम अच्छे से नहीं बन पाएगा। तो ये देखिए कटोरी से एक साथ डालने में हमारा बिल्कुल अच्छा उत्पम तैयार होगा। तो अब इस तरीके से मैंने फैला दिया और फटाफट से डाल देंगे इस पर हम सब्जियां। अब देखिए चारों सब्जियों को एक साथ मिक्स करने से ये फ़ायदा है कि हमें एक ही बार में सब्जियां डालने से ये सब्जियां अच्छे से उत्पम के अंदर तक चली जाएंगी। तो अब ये मैंने सारी सब्जियां डाल दी हैं। इस तरीके से अच्छे से चम्मच की हेल्प से हम सब्जियों को थोड़ा सा अंदर की तरफ इस तरीके से कर देंगे। अभी देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है, ये खाने में भी इतना ही टेस्टी बनता है। अब हम गैस को बिल्कुल सिम कर देंगे और धीमे धीमे आंच पर उत्पम को पकने देंगे। तो देखिए जिस तरीके की ये किनारे दिख रही है, इस तरीके का जब हम सारा उत्पम हमारा ऊपर से हो जाएगा तब हमें इसे पलटना है, तब तक हमें नहीं पलटना है वरना ये टूट जाएगा। अब देखिए अच्छे से ये सिक गया है हमारा उत्पम इस तरीके से। तो हम धीरे से इसे इस तरीके से पलटे की हेल्प से पलट देंगे। अब देखिए कितना अच्छा सिका है हमारा उत्पम। देखिए इसे बार-बार नहीं पलटना है, जब एक तरफ से अच्छे से सिक जाएगा तभी हमें इसे पलटना है। अब जब दूसरी तरफ से सिक जाएगा तो इस तरीके से फोल्ड कीजिए और गर्मा-गर्म सर्व कीजिए हरे धनिया की चटनी और सॉस के साथ। आप सभी भी ट्राई कीजिए एक बार उत्पम बनाने की ये रेसिपी। और आप सभी को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.